राजस्थान में अगर कोई पुलिस कर्मी ट्राफिक नियमों का उलंखन करेगा तो उसके खिलाफ दो गुना जुर्माना वसूला जाएगा साथ ही उसके खिलाफ विभागी कारिवाही भी होगी ADG ट्राफिक वीके सिंग ने मंगलवार को ये आदेश जारी किये है ADG ट्राफिक वीके सिंग ने बताया कि प्रिदेश से कई तस्वीरे ऐसी आती हैं जिनमें पुलिस कर्मी बिना हेलमिट लगाए दो पहिया वहानों पर चलते हुए दिखाई देते हैं तो वहीं कोई शराप पीकर वहान चलाते हैं तो कई पुलिस कर्मी बिना सीच बैल्ट लगाकर ट्राफिक नियमों का उलंगहन करते हैं पकड़े जाने पर ये पुलिस कर्मी खुद को पुलिस में होने का दबाव बनाकर छूट जाते हैं लेकिन अब ऐसा नहीं होगा इन पुलिस कर्मियों की खिलाफ ना केबल मोटर भाहिकल एक्ट के दहत कारवाही की जाएगी साथ ही ट्राफिक नियमों की पालना नहीं करने वाले पुलिस कर्मियों पर विभाग ये कारवाही भी होगी एडिजी वीके सिंग का कहना है कि कई बार उनके पास इस तरीकी की शिकायते आई हैं जिसमें बताया गया कि पुलिस कर्मियों खुद ही सड़त पर ट्राफिक नियमों को तोड़ रहे हैं ऐसे में पुलिस की छवी खराब होती है साथ ही नियमित रूप से वहां चलाने वालों में पुलिस का डर खतम होता है इसे देखते हुए पुरे प्रदेश के सभी ACP को आदेश जारी किये गए हैं कि वे अपने जिले में इस आदेश को सर्कुलेट करें ऐसे पुलिस कर्मी जो कि ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं करते हैं और खासतोर से तब जब वर्दी पहने वे होते हैं अगर ट्रैफिक नियमों का उलंगन करते हुए कोई भी वर्दी पहने वे पुलिस कर्मी मिलता है तो उसके खिलाफ कड़ा ACTION लिया जाएगा